नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी। बढ़ती ठंड के बीच Bihar में बारिश को लेकर जारी हुआ अलर्ट। AtalJayanti पर नहीं होगा Munger गंगा mahasetu का उद्घाटन। राजस्व विभाग ने अंचलों को भेजे 409 नए अफसर। सड़क सुरक्षा संबंधित योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए प्रस्ताव पारित। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी। Bihar में कोरोना संक्रमितों के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है। बुधवार को 17 मामले सामने आने के बाद Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में 10 से कम मामलों की पुष्टि हुई है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 9 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या बयासी पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो दरभंगा में एक, औरंगाबाद में एक, गया में एक, पटना में चार, शेखपुरा में एक, वहीं सिवान में एक मामले की पुष्टि हुई है। वहीं Bihar में किसी भी जिले में एक भी मरीज की पुष्टि नहीं हुई है। इसके साथ ही पिछले 24 घंटे में एक लाख अंठावन हजार दो सौ बाईस सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान तेरह मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। बढ़ती ठंड के बीच Bihar में बारिश को लेकर जारी हुआ अलर्ट। Bihar में ठंड का असर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। हालांकि अभी राजधानी पटना वासियों को ठंड से थोड़ी राहत जरूर मिली है, लेकिन आने वाले समय में ठंड का प्रभाव और ज्यादा बढ़ने के संकट मंडराने लगे हैं और इसके संकेत मौसम विभाग ने दे दिए हैं। जहां एक तरफ ठंड को लेकर लोगों की हालत खराब थी, वहीं शुक्रवार को मौसम का मिजाज बदलने के आसार जताए गए हैं। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो सत्ताईस से तीस December के दौरान पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने का पूर्वानुमान है। ऐसा होने पर अधिकांश जगहों पर हल्की और मध्यम स्तर की बारिश भी हो सकती है। वहीं अधिकतम तापमान 18 से 20 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने के आसार है। पटना का अधिकतम तापमान 24.6 डिग्री और न्यूनतम 8.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। 5.7 डिग्री सेल्सियस के साथ ही गया प्रदेश का सबसे ठंडा शहर रहा। वहीं गया और पूर्णिया में 800 मीटर की दृश्यता दर्ज की गई। cbse के टर्म वन परीक्षा में नहीं होगा कोई फेल। अगर आप भी cbse के छात्र हैं और इस बार दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो आपके लिए हमारी ये खबर कुछ खास है, क्योंकि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने लगभग 33 लाख से अधिक छात्रों को राहत दी है, जिसके तहत टर्म वन में परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स फेल नहीं होने वाले हैं। हालांकि टर्म वन में मिले मार्क्स के आधार पर उन्हें टर्म टू की बेहतर तैयारी करनी होगी। एक साल में दो बोर्ड परीक्षा प्रणाली की शुरुआत छात्रों के लिए नई थी। एमसीक्यू फॉर्मेट में आयोजित टर्म वन परीक्षा में स्टेप मार्किंग के लिए जगह नहीं थी। कई छात्रों ने इस बात को लेकर चिंता जताई थी कि इस साल आयोजित टर्म वन बोर्ड परीक्षा सामान्य से अधिक कठिन है। cbse के अनुसार टर्म वन एग्जाम रिजल्ट में सिर्फ मार्क्स होंगे।
AtalJayanti पर नहीं होगा Munger गंगा mahasetu का उद्घाटन। Munger गंगा mahasetu के निर्माण कार्य के पूरा होने की उम्मीद जताई जा रही थी, जिसके कारण ही इस mahasetu के शुभारंभ की तारीख 25 December तक की गई थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि मिली जानकारी के अनुसार अप्रोच पथ का निर्माण अभी तक पूरा नहीं हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार ही मुख्यमंत्री ने आधे अधूरे पुल का उद्घाटन से इनकार कर दिया है। भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के अवसर पर पुल के उद्घाटन को लेकर निर्माण कार्य में तेजी लाई गई थी, लेकिन अप्रोच पथ का निर्माण पूरी तरह नहीं हो सका है, जिसके बाद अब Munger वासियों को अगले साल यह तोहफा मिलने वाला है। जानकारी के मुताबिक जब Munger गंगा mahasetu का 16 जनवरी को उद्घाटन होने की संभावना जताई जा रही है, पूरी जगह पर अप्रोच पथ तैयार होने के लिए काम तेज कर दिया गया है और उसके बाद ही उद्घाटन किया जाएगा। राजस्व विभाग ने अंचलों में भेजे 409 नए अफसर। राजस्व विभाग ने अंचलों में बीते दिन 409 राजस्व अधिकारियों को अंचलों में नियुक्त की अधिसूचना जारी कर दी है। इसमें 35 दूसरे राज्यों से है। अधिक संख्या झारखंड और उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों की है। पड़ोसी राज्यों के अधिकारी पहले भी Bihar लोक सेवा आयोग की परीक्षा के जरिए राज्य सेवा में आते रहे हैं। उत्तर प्रदेश के दिलीप कुमार गुप्ता को पटना जिला के दुल्हन बाजार का राजस्व अधिकारी बनाया गया है। उदयन सिंह का गृह जिला दिल्ली है, वो पातेपुर में तैनात किए गए हैं। उत्तर प्रदेश के सुमित कुमार यादव सीतामढ़ी के नानपुर के राजस्व अधिकारी बनाए गए हैं। सस्ते बल्ब को लेने के लिए अगर आपने दिया है अपना Aadhaar और PAN card तो हो जाए सावधान। Bihar में इन दिनों केवल दस रुपए में ही एलईडी बल्ब देने की योजना चल रही है। यह योजना केंद्र सरकार के ऊर्जा मंत्रालय की तरफ से चलाई जा रही है। योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को सब्सिडी वाले रेट पर एलईडी बल्ब उपलब्ध करवाने का काम किया जा रहा है, जिससे लोग एक तो पीली बल्ब का इस्तेमाल ना करें और दूसरा बिजली की बचत भी हो। लेकिन इसी बीच कई ऐसे शिकायत सामने आए हैं जिसमें लोगों से बल्ब के बदले Aadhaar कार्ड और PAN card और उनके फिंगरप्रिंट लिए जा रहे हैं, जिसके बाद विभाग ने सभी को अलर्ट किया है, क्योंकि सस्ते में एलईडी बल्ब देकर आपसे पैन और Aadhaar कार्ड की फोटो कॉपी मांगने वाले, फिंगरप्रिंट लेने वाले सीधे तौर पर आपसे फर्जीवाड़ा कर रहे हैं। ऐसे लोगों से सतर्क रहें। केंद्र सरकार के ऊर्जा मंत्रालय की ग्राम उजाला योजना के तहत एलईडी बल्ब लेने पर सिर्फ आपको बिजली बिल ही दिखाना है। CM Nitish की अध्यक्षता में SC/ST सतर्कता और Monitoring समिति की हुई बैठक। बीते दिन CM Nitish कुमार की अध्यक्षता में SC/ST सतर्कता और Monitoring समिति की बैठक का आयोजन किया गया, जो कि लगभग साढ़े चार घंटे से भी अधिक समय तक चली। बैठक में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के सचिव दिवेश सेहरा ने प्रस्तुतिकरण के माध्यम से विगत बैठक की कार्रवाई और अनुपालन की विस्तृत जानकारी दी है। समीक्षा के क्रम में अपर मुख्य सचिव गृह विभाग, अपर मुख्य सचिव राजस्व और भूमि सुधार विभाग, अपर पुलिस महानिदेशक, निदेशक अभियोजन सचिव विधि विभाग द्वारा इस संबंध में किए जा रहे कामों की बिंदुवार जानकारी दी गई। इस बैठक में पुलिस महानिदेशक के स्तर पर दोष सिद्ध निपटारे के लिए की गई कार्रवाई, पीड़ित व्यक्तियों को दी जाने वाली राहत और पुनर्वास सुविधाओं और उनसे जुड़े अन्य मामलों की भी समीक्षा हुई। Nitish सरकार ने खर्च का नहीं दिया हिसाब। कृषि से जुड़ी योजनाओं पर Bihar सरकार की तीन करोड़ रुपए की राशि के आवंटन पर केंद्र सरकार ने रोक लगा दी है। ये रोक इसलिए लगाई गई है कि Bihar सरकार 2018-19, 2019-20 और 2020-21 में आवंटित की गई राशि का केंद्र सरकार को अभी तक हिसाब नहीं दिया है, जिसकी जानकारी राज्यसभा में सांसद और पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के एक प्रश्न के जवाब में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने दी है। राज्यसभा सांसद और Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के एक प्रश्न के उत्तर में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने बताया कि Bihar सरकार के कृषि यंत्रीकरण यूपी मिशन के लिए 2021-22 के लिए तीन सौ पंचानवे दशमलव चार आठ करोड़ वार्षिक कार्य योजना प्रस्तुत की है, लेकिन Bihar सरकार की तरफ से साल 2020-21 में जारी की गई धनराशि की उपयोगिता प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं करने के कारण साल 2021-22 की राशि को निर्गत करने में असमर्थता जाहिर की है। सड़क सुरक्षा संबंधित योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए प्रस्ताव पारित। बीते दिन मुख्य सचिवालय सभागार में Bihar सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक का आयोजन करवाया गया, जो कि परिवहन विभाग के मंत्री शीला कुमारी की अध्यक्षता में आयोजित की गई। आयोजित बैठक में सड़क सुरक्षा के लिए Bihar सड़क सुरक्षा परिषद और विभिन्न पणधारी विभागों की तरफ से किए जा रहे काम और 2022 के लिए किए गए कार्य योजना पर विभागवार समीक्षा की गई। इसके साथ ही सड़क सुरक्षा से संबंधित विभिन्न योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए वित्तीय प्रस्ताव पारित किया गया। इस दौरान परिवहन मंत्री विभाग मंत्री शीला कुमारी ने कहा है कि सड़क सुरक्षा संवेदनशील विषय है, इस पर परिवहन विभाग की तरफ से बेहतर तरीके से काम किए जा रहे हैं। अब आंगनबाड़ी केंद्रों में play school की तरह होगी पढ़ाई। Bihar के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों में जल्द ही बड़ा बदलाव देखने को मिलने वाला है, क्योंकि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत ही अब आंगनबाड़ी केंद्रों को play school की तर्ज पर डेवलप किया जाना है। इसको लेकर नजदीकी सरकारी प्रारंभिक स्कूल से टैग किया जा रहा है। तीन फरवरी से नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के मुताबिक आंगनबाड़ी केंद्रों में नजदीकी प्राथमिक स्कूलों की देखरेख में पढ़ाई शुरू भी हो जाएगी। ऐसे में कक्षा एक से जो पढ़ाई बच्चे प्राथमिक स्कूलों में करते थे, उनकी शिक्षा अब आंगनबाड़ी केंद्रों के जरिए शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से अब बच्चे और ज्यादा दक्ष होकर प्रारंभिक शिक्षा पूरी कर पाएंगे। अब तक सरकारी स्कूलों में पढ़ाई की व्यवस्था कक्षा एक से बारहवीं तक की रही है, लेकिन नए स्वरूप में अब आंगनबाड़ी केंद्रों को नजदीकी प्राथमिक स्कूल की देखरेख में चलाना है, जिसके बाद नर्सरी से ही सरकारी स्कूलों के बच्चे शिक्षा प्राप्त कर पाएंगे। Samaj Sudhar Abhiyan के दूसरे दिन Gopalganj पहुंचे CM Nitish. Bihar के मुखिया CM Nitish इन दिनों Samaj Sudhar Abhiyan पर हैं। यात्रा के दूसरे दिन वो Gopalganj पहुंच चुके हैं, जहां वो Gopalganj छपरा सिवान के विकास योजनाओं की समीक्षा कर रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने इस दौरान चलाई जा रही योजनाओं की जानकारी ली और बाद में शराबबंदी को लेकर महिलाओं से संवाद भी किया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Nitish कुमार 22 December से Samaj Sudhar Abhiyan पर निकले हैं। उन्होंने मोतिहारी से यात्रा की शुरुआत की। वहां उन्होंने पश्चिम चंपारण और पूर्वी चंपारण जिले के विकास की समीक्षा की। मोतिहारी से यात्रा के बाद सीएम पटना लौट आए थे। आज यात्रा का दूसरा दिन है। उपेंद्र कुशवाहा ने की CM Nitish की तारीफ। पूर्व केंद्रीय मंत्री और जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा बीते दिन एक दिवसीय दौरे पर कौआकोल पहुंचे। उन्होंने कई कार्यक्रम में शिरकत की, साथ ही महुडर पंचायत के गायघाट गांव पहुंचे। कुशवाहा ने पानी रे पानी अभियान के तहत ग्रामीणों की सहभागिता से पुनर्जीवित किए गए मरफा आहार और देवी स्थान का लोकार्पण किया। वहां जन समुदाय को संबोधित करते हुए उन्होंने Nitish सरकार के विकास कार्यों की चर्चा की। कहा कि सूबे की सरकार ने ग्रामीण स्तर पर विकास की है, ये जो लकीरें खींची हैं वो इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा। उन्होंने इस क्षेत्र के विकास के लिए और भी आवश्यक कदम उठाने की बात कही। इसके अलावा कुशवाहा ने लोकनायक की प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन अर्पित किया है और जेपी निवास का भी अवलोकन किया। पहले मंच से कहे अपशब्द, अब ब्राह्मणों को खाना खिलाएंगे manjhi. Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री अपने अतरंगी बयानों के कारण हमेशा सुर्खियों में बने रहे हैं। हाल ही में ब्राह्मणों को गाली देने का वाकया सामने आया था, जिसमें उन्होंने ब्राह्मणों को गाली तक दे दी थी। हालांकि बाद में माफ manjhi ने माफी जरूर मांगी, लेकिन उसके बाद भी ब्राह्मण समाज का गुस्सा शांत नहीं हुआ था। यही कारण है कि manjhi ने ब्राह्मणों को खाना खिलाने का ऐलान किया है। इसको लेकर 27 December को अपने सरकारी आवास पर manjhi दोपहर साढ़े बारह बजे ब्राह्मण पंडितों को भोज कराएंगे। हम प्रवक्ता डॉक्टर दानिश रिजवान ने यह जानकारी दी है। दानिश रिजवान की माने तो jiten ram manjhi ने अपने सरकारी आवास पर दोपहर साढ़े बारह बजे इस कार्यक्रम का आयोजन करने का ऐलान किया है। भोज की एक शर्त है जो काफी स्पष्ट है, जो कि manjhi ने साफ सुथरी छवि वाले ब्राह्मणों और पंडितों को ही इसमें आमंत्रित किया है। Bihar कांग्रेस के कप्तान को लेकर पांच नामों पर चर्चा तेज। Bihar में कांग्रेस अपनी सियासी जमीन को मजबूत करने में लगा हुआ है। यही कारण है कि Bihar कांग्रेस की कमान कौन संभालेगा, इसको लेकर चर्चा तेज है। इतना ही नहीं, Bihar कांग्रेस का कप्तान कौन होगा, इसको लेकर बीते दिन ही कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास ने पांच नामों की सूची को कांग्रेस की आलाकमान सोनिया गांधी के पास भेज दिया है। इसमें पहला नाम पूर्व सांसद रंजीता रंजन का है, जो जनाधिकार पार्टी के अध्यक्ष पप्पू यादव की पत्नी है। दूसरे नंबर पर कांग्रेस विधान पार्षद प्रेमचंद्र मिश्रा का नाम है। तीसरा नाम कांग्रेस विधायक शकील अहमद खान का है। चौथे नंबर पर कांग्रेस नेता अरविंद कुशवाहा का है और सबसे अंत में कांग्रेस के नेता सह पूर्व मंत्री अवधेश सिंह का भी नाम इस सूची में शामिल है। पटना पायरेट्स ने रोमांचक मुकाबले में हरियाणा स्टीलर्स को हराया। प्रो कबड्डी लीग के आठवें सीजन में बीते दिन हरियाणा स्टीलर्स और पटना पायरेट्स के बीच सीजन का छठा मैच खेला गया, जहां पटना पायरेट्स के धुरंधरों ने हरियाणा स्टीलर्स को हरा दिया। पटना लगातार तीन सीजन अपने नाम कर चुकी है, जबकि हरियाणा पहला खिताब की तलाश में है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि प्रो कबड्डी के छठे मुकाबले में पटना पायरेट्स ने हरियाणा स्टीलर्स को उनचालीस के मुकाबले बयालीस पॉइंट से हराया। पहले हाफ में पिछड़ने के बाद पटना ने दूसरे हाफ में शानदार वापसी की और हरियाणा पर धमाकेदार जीत दर्ज की। पटना की तरफ से मोनू गोयट ने शानदार पंद्रह रेड अंक लिए, जबकि प्रशांत कुमार ने सात, डिफेंडर सुनील ने तीन, रेडर सचिन ने सात, मोहम्मद रेजा चियाने ने दो अंक लिए और इसके साथ ही हरियाणा की तरफ से रोहित ने दस, कप्तान विकास ने छह, सुरेंद्र और जयदीप ने पांच पांच अंक बनाए। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रिया यादव, रुपेश कुमार, अविनाश बायो, पूजा कुमारी, रील, गजेंद्र सिंह, शंकर मुखिया, संजय कुमार, टेक्निकल गुप्ता, चंदन कुमार, इंद्रदेव कुमार, सुरभि कुमारी, सोनाली कुमारी, एम के कुमार और सुशील कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में कांग्रेस पार्टी मजबूत होने की स्थिति में है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।